दोस्तो आज गजो टोपिक है। उन लोगों के लिए हैं जो लोग अपने प्रेमी या प्रेमीका से बिछड़ चुके हैं या आपका प्रेमी अलग हो चुके हैं या आपकी प्रेमीका ने आपको नंबर ब्लोक में डाल दिया है। और आपका पती या प्रेमी आपसे बात नहीं करता तो यह चोटा सा उपाए और यह मंत्र आपने मजाक में भी बोल दिया तो वह हमेशा हमेशा के लिए आपके वश में हो जाएगा दोस्तो यह मंत्र इतना स्ट्रोंग मंत्र है यदि आपने यह मंत्र मजाक में भी बोल दिया तो वह लड़का या लड़की आपके वश में हो जाएगा हमेशा हमेशा के लिए तो दोस्तो यदि आपका प्रेमी या पती आपसे बात नहीं करता तो यह है छोटा सा ठोटका उपाई और यह मंत्र इतना सरल मंत्र है यह बैट कर आप एक मंत्र को सिरफ 20 बार बोलना हैं जैसे ही यह 21 बार बोल देते हैं वह आपका प्रेमी है या प्रेमी का है या आपका पती है या पत्नी है जिसके लिए भी यह उपाई टोटका करेंगे वह हमेशा हमेशा के लिए वश में हो जाएगा तो दोस्तो यदि आप हमारे चैनल पर नए है तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें जिससे आने वाली वीडियो आपको मिलती रहें तो दोस्तो यदि आप अपने प्रेमी या प्रेमी का का दोस्तो यदि आप प्रेमी या प्रेमी का को किसको आप वश में करना चाहते है उसका आपको करना क्या है उसका सिर्फ एक नाम लिख दे अपना नाम सबसे पहले लिखना है जैसे की विजे और जैसे की लड़की का नाम चाहे इंग्लिश में चाहे हिंदी में आप लिख सकते हैं इस परकार से पलस का निशान लगा दें यदि आपका प्रेमी या प्रेमी का ने यदि आपकी प्रेमी का ने आपका नंबर बलोक में डाल दिया है तो आपको करना क्या है उसका नंबर आपको लिखना है इस परकार से आपको नंबर लिखना है और नीचे आपको एक मंत्र लिखना है ओम, हं, हां, कैं, सें, अमुक, अमुक की जगा पर उस परसन का नाम लिखना है और इसके बाद में सवय वश्यम वश्यम इस परकार से आपको मंत्र लिखना है और आपको सिरफ उस लड़की या जिसको भी आप अपने वश्यमे कर रहे हैं उसका मंत्र आपको 21 बार बोलना है 21 बार मंत्र बोलना है मंत्र जैसे ही आप बोल देते हैं जैसे ही आप मंत्र बोल देते हैं और इसी परकार से आपको एक सफेद कागज के उपर इसी परकार से आपको लिखना है और एक मोर पांक आपको लेना है और इसको इसी परकार से फोल्ड करके आपने किसी भी अलमारी के अंदर इसको रखना है यदि आपका प्रेमी है या पती है उसका कोई भी आपके पास में कपड़ा है तो उसके कपड़े के बीच में इसको रख दें जैसे ही आप यह उपाई टोटका कर देते हैं मात्र तीन घंटे के अंदर उसका फोन आने लग जाएगा दोस्तो यह विदी बहुत ही महाशक्तिशाली विदी है इस विदी को तब ही करना जब इसकी बहुत ज़्यादा अवशक्ता हो दोस्तो जादा जानकारी के लिए सक्रीन पर दियेगे नंबर पर संपर करें धन्यवाद दोस्तो